तो आज हम जानेंगे बच्चों का रिव्यू जैसी एक्जाम कतम होता है बच्चे बहार आएंगे अब उनसे पूछेंगे कैसा पैटरन था क्या था एडवांस में और क्या उनका प्लाइन भी कोई है या नहीं तो आप देख सकते हैं पीछे की साई पीछे साई अप्लाइन भी लेकि चल रहे हैं की नहीं तो प्रिपर टू में जैसा हो फिर ठीक है अल्ट इस नाम क्या अपका सपना सपना पका एक्जाम कैसा हुआ मेरा physics और chemistry ठीक है, math तोड़े difficult लगा मुझे Math difficult रही थी? जी Last time examination देता और first time ता यहाँ? First time ता यहाँ क्या लग रापको? Selection हो जाएगा हो जाएगा Okay, so plan B लेकी चल रहे है? Yes All the best क्या नाम आपका? मेरा नाम अक्षिदा केन है क्षिदा आपका एग्जाम कैसा हो जाएगा? एग्जाम तो ठीक ठाक था पार्टन तो मतलब moderate to high Moderate to high था Last time exam देता यहाँ? First time यहाँ First time ता और mainz का भी first time ता क्या नाम आपका? Tanishka Yadav कैसे ग्जाम आपका? ठीक था, overall थोड़ा moderate to hard था पर chemistry काफी easy थी और physics moderate थी पर maths काफी hard थी Maths hard थी, physics easy थी Physics moderate थी Mainz में आपका क्या secure रहा? मेरा 93.4 था Okay, अभी hope क्या लग रही है? अब लिखते हैं Hope so cut off clear हो जाए, maths में बस और तो बस लिए तो बिलॉंग करना है? OBC OBC category, Delhi से ही है नहीं माम, हरियाना से, रिवाणी से, रिवाणी से, रिवाणी से, रिवाणी से, रिवाणी से, all the best Thank you, माम अब का Bumika Bumika कैसा राई था माँ था? अच्छा था, मैं को लगा कि इस बार रहा है Easy था Physics, Chemistry, Maths के रिगार्ड़िंग था तो कि आप से साल तो असान था तो राइट नौ मतलब अपीरिंग से आप पहले फिर्स टाइम्ट कर रहें? नहीं मैंने ड्रॉप यह था जी में क्या रहा आप था मैं 98.4 था 98.4 All the best Thank you क्या नाम आप था? Shivam Shivam कैसे एक्जाम गया था? एक्जाम ठीक था मतलब नॉर्मल था पिसली बार के जो पिपर देखे थे मैंने एडवांस के उससे थोड़ा असान था physics, chemistry, math as always stuff थी ऐसे ही था और chemistry में coordination और chemical burning से जादा था physics में असान question थे जैसे dimensional analysis पर था एक question असान था और magnetism से थे वह भी हो गए असान थे लेकिन maths थोड़ी mixed concept आया थे mixed concept आया थे physics और maths के बीच में अगर compare किया थे तो कौन सा आप तू जादा वो बुलेंगे कि हाँ ये थोड़ा tough में आया था maths करी tough हो था क्योंकि सारे बच्चों को maths ही tough लगती और मैंने भी जादा मैच्स करी नहीं थी physics chemistry पे जादा ध्यान था तो physics असान लगी उससे numerical base पूरा थे matching भी थी और integer type भी थे multiple select position और mcq भी आया थे okay mix था मतलब pattern तो जी मेंस में आपका कह रहा था जी मेंस में थोड़े कम रह गए थे 88% थे तो अभी hope क्या लगड़ी कि advance में उसका hope है आपके पास या plan B अभी लेके चल रहे है कोई नहीं अभी तो मैंने सोच लिया है कि कर्णी इंजिनियरिंग अभी अगर advance हो जाता तो अच्छी बात है वरना state government college ऐसे DTU वह मिल रहा है मेरको कोटा से और दिल्ली स्टुटेंटों इस वज़े से मिल रहा है है तो आप मुझे बताएंगे तैसे आपने Ebola के DTU की तरफ आप देख रहे हैं अगर आपके पास यह option नहीं आता है NITS वगरा में नहीं अप्रोच करेंगे क्योंकि घर से दूर जाना नहीं अभी दिली में ही रहना है घर के पास भी एक किलोमेटर के अंदर है DTU Definitely, all the best Shivam